हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to Learn and Fun Commerce. मैं हूं हीर शाह, आपकी Business Studies की एडुकेटर। दो चैप्टर तो हमने कर लिए, चलो बहुत बढ़िया तरीके से आपका हो चुका है। I know that अच्छे से हो गया, वन शॉट में पूरा खत्म। आज हम लोग पार्ट एक जो है हमारी बुक, उसका हम लोग आज तीसरा चैप्टर फुल एंड फाइनल, इसके तीन ही चैप्टर से ना, तो ये तीसरा चैप्टर हम लोग आज करने वाले हैं पार्ट ए बुक का, that is controlling. Last chapter है और मैनेजमेंट का जो हमारे फंक्शन, ये लास्ट फंक्शन है मैनेजमेंट का, बराबर। Controlling में बहुत कम है, जितना डायरेक्टिंग और स्टाफिंग में था उसका आधा है इसमें, ज्यादा है ही नहीं इसमें। सो सॉर्टेड, राइट? चलो चले, ये एक चिल हो गया। अब देखिए Controlling में हमें उसके कंसेप्ट जानने हैं और हमें उसका प्रोसेस जानना है। ओके डन, चलो बढ़िया है ना, और क्या ही चाहिए हमें। Controlling के हम मीनिंग पर आ जाते हैं। सबसे पहले ये देखिए Controlling के बारे में बात कर रहे हैं कि हमें देखो प्लान कर रहे हैं, काम किया, उसके बाद उसके बाद हमें चेक करना पड़ेगा। ये जो चेक कर रहे हैं, ये चेकिंग करना is nothing but Controlling, ये होता है Controlling, ठीक है। चलो आ जाते हैं Controlling के मीनिंग के ऊपर। डायरेक्टिंग में काम तो चालू कर दिया था हमने, सबको बता दिया था आपको कैसे कैसे क्या क्या काम करना है। वर्कर्स ने काम भी शुरू कर दिया। अरे काम तो शुरू किया, बट चेक नहीं करना पड़ेगा क्या सही से कर रहे हैं या नहीं? That is also so important, right? मानो ऐसा हुआ कि हमने पहले से प्लान करके रखा था, हमने स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस हमारी डिसाइड करके रखी थी कि स्टैंडर्ड भाई सौ यूनिट तो होने ही चाहिए, हमारे दिन के सौ यूनिट्स होने ही चाहिए। बट एक्चुअल में जब देखा हमने कि वर्कर्स जब काम कर रहे थे, हमने देखा भाई ये लोग तो सिर्फ अस्सी यूनिट प्रोड्यूस कर रहे हैं दिन के, यार चलेगा? I don't think so चलेगा। सौ हमारा स्टैंडर्ड था और ये लोग कर रहे हैं अस्सी, नहीं चलेगा। इसमें अभी Controlling की बहुत ज़रूरत है देखने के लिए कि भाई कहाँ गड़बड़ हुई है, क्यों ये गड़बड़ हो रही है। बाद में हम Controlling में क्या करते हैं, ये जो गड़बड़ हुई है ना उसको हम लोग सही करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। यही है Controlling का मतलब। यहाँ पे देखिए Controlling क्या कह रहे हैं ये लोग, Controlling refers to comparison of, ये देखो, actual performance with the planned. Planned performance is nothing but the standard performance. और क्या बोल रहे हैं, करेक्टिव एक्शन लेने, अगर दोनों में कुछ अलग है, जैसे यहाँ पे दोनों अलग थे तो कुछ तो एक्शन लेना पड़ेगा ना ताकि अस्सी का सौ बन जाए। सो करेक्टिव एक्शन लेने हैं अगर डिविएशन हो तो। डिविएशन मतलब दोनों अगर सेम ना हो तो, अगर ये भी सौ और एक्चुअल भी सौ तो सब सही चल रहा है ना। अब क्या मैं लूँ यार, मुझे भी एक्शन लेने की ज़रूरत है, सारे एम्प्लॉय बढ़िया काम कर रहे हैं, करने दो उनको अपना आराम से काम, I have no problem, everything is going good. But अगर डिविएशन आए, अगर कोई भी डिफरेंस आए, I have to do something about it, कुछ तो करना पड़ेगा, है ना। So this is what actually controlling is. ये Controlling का मीनिंग है।
ये लिखकर आ जाइए, बस हो गया आपका काम हो गया। बाकी आपको डेफिनेशन में कुछ याद रखने की जरूरत नहीं है। This is the only thing that you have to learn. उसके बाद क्या कह रहे हैं, Controlling can not prevent deviation. भाई ये जो गड़बड़ हुई है वो प्रिवेंट नहीं कर सकता है, बट एटलीस्ट उसको मिनिमाइज तो कर सकता है, कम तो कर सकता है, कुछ करेक्टिव एक्शन लेके, कोई एक्शन लेके इस चीज को कम तो कर सकता है कि नहीं कर सकता Controlling. देखिए कोई भी आगे जाके क्या होने वाला है, who knows, nobody knows, but हम उसके लिए प्रिपेयर होना है, ठीक है। मिनिमाइज कर देना है वो जो भी डेविएशन है by taking some corrective action, बराबर। चलो कंसेप्ट की बात करते हैं तो मैंने आपको पहले भी कहा था कंसेप्ट की अगर हम बात करें तो उसमें फीचर्स भी आते हैं। सो, इसमें अगर हम फीचर्स देखें, गोल ओरिएंटेड फीचर है ये इसका एक। क्यों गोल ओरिएंटेड? क्योंकि हमारा जो गोल था वहां तक पहुंचने के लिए हम लोग Controlling यूज कर रहे हैं ना, हमारे कोई तो गोल है, ऑर्गेनाइजेशन के गोल्स तो होते हैं ना, तो इसलिए Controlling क्या करता है, इंश्योर करता है कि हमारा जो गोल है वो हम लोग वहां तक पहुंच जाए, ताकि अगर कोई भी गड़बड़ है, हमारा गोल कितना था, हमारा गोल था 100 यूनिट प्रोड्यूस करना, हमने किए 80, तो Controlling के थ्रू क्या करेंगे हम लोग ये 80 को 100 बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। ऑल परवेसिव है भाई, ऑल परवेसिव मतलब हर एक लेवल ऑफ मैनेजमेंट में ये जरूरी है, हर एक level of management controlling function को करता है, ठीक है। It is backward and forward looking function, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर गिव रीजन भी आते हैं, ऐसे पूछते हैं controlling is a backward looking and a forward looking function, give reason और जस्टिफाई, क्यों ये बैकवर्ड और फॉरवर्ड लुकिंग है। देखिए बैकवर्ड लुकिंग इसलिए क्योंकि हमने कुछ स्टैंडर्ड डिसाइड किया था ना, 100 चाहिए और हमारा हुआ 80, तो इसमें हम क्या कर रहे हैं, हम पीछे देख रहे हैं ना कि ओ मुझे तो 100 चाहिए था, मेरा हुआ है 80, तो मैंने क्या किया, मैंने पीछे देखा ना मेरा कितना प्लान में था, मैंने कितना प्लान करके रखा था वो मैंने देखा। सो मैं क्या की, मैं पीछे की तरफ देखी, बराबर। सो ये इसलिए बैकवर्ड लुकिंग है। फॉरवर्ड लुकिंग कैसे? फॉरवर्ड लुकिंग इसलिए क्योंकि Controlling के बाद हम लोगों को समझ में आता है कि हाँ ठीक है, मेरे ऑर्गेनाइजेशन में मैंने ये ये सब कुछ कर दिया है, फिर भी ऐसी सारी प्रॉब्लम्स हुई है। सो, आगे का जो नेक्स्ट जो मेरा प्लान होगा, मैं ये Controlling जो अभी मेरी हुई उसके बेसिस पर मेरा ये नेक्स्ट वाला प्लान होगा। तो मैं आगे का भी सोच रही हूँ ना, आगे का भी सोच रही हूँ, इसलिए it is going to be forward looking, ठीक है। बाद में it is a continuous function, भाई कंटिन्यूअस फंक्शन है, बार बार हमें परफॉर्मेंस को रिव्यू करते ही रहना पड़ेगा। ये 100 का 80 हुआ था, हमने एक बार देखा, फिर मैंने कुछ करेक्टिव एक्शन लिए, फिर उसके बाद ये 80 का मैं देखूंगी कि नहीं कि वापस के, मैं ऐसे सोच दूंगी हाँ करेक्टिव एक्शन ले लिए, चलो 100 हो ही जाएंगे। Not necessary, right. शायद 80 का अभी भी 85 या 90 हुआ हो, so I have to look at it again. भैया कंटिन्यूसली हमें परफॉर्मेंस को रिव्यू करते ही रहना पड़ेगा, आपको बार बार देखते ही रहना पड़ेगा। That is why हम लोग क्या कहते हैं, ये एक कंटिन्यूअस फंक्शन है।
बस चार ही है। Goal oriented, all pervasive, backward and forward looking function, it is a continuous function, that's it. चार याद रखने में हमें कितना ही टाइम लगेगा, I don't think so that much time, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं हम लोग Controlling के ऊपर। Controlling के इंपॉर्टेंस की बात करते हैं। छह इंपॉर्टेंस है। Controlling क्यों इंपॉर्टेंट है, उसका सिग्निफिकेंस क्या है, let's come on to that thing. देखिए, Controlling की वजह से जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल था वो अचीव हो पाएगा। ऑब्वियसली Controlling अगर नहीं होता, कोई भी अगर डिविएशन है अगर मैं उसको देख नहीं पाती तो फिर मैं क्या कुछ हो पाता था? ऑर्गेनाइजेशन को तो सौ करने थे दिन के, नहीं हो पाता था ना, एट्टी होते रहते थे। तो Controlling इसलिए इंपॉर्टेंट है ताकि ऑर्गेनाइजेशन का कुछ जो गोल है वो हम लोग अचीव कर सके। देखिए, हर एक फंक्शन में एक चीज़ ध्यान रखिए, हर एक फंक्शन एक ऑर्गेनाइजेशन में इसलिए किया जाता है ताकि ऑर्गेनाइजेशन का गोल अचीव कर पाए। डायरेक्टिंग भी क्यों करते हैं, लोगों को गाइड, इन्फ्लुएंस, मोटिवेट क्यों करते हैं? ताकि जो ऑर्गेनाइजेशन का गोल है वो हम अचीव कर सके, ताकि लोगों का जो एफर्ट्स है हम लोग उसे कौन से डायरेक्शन में लेके जाए, हम लोग उसे ऑर्गेनाइजेशन गोल के डायरेक्शन में लेकर जाए। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, जजिंग एक्यूरेसी ऑफ स्टैंडर्ड। भाई एक्यूरेसी भी तो देखनी पड़ेगी हमें, यस और नो। देखो यहाँ पे ये लोग क्या कह रहे हैं, good control system keeps a track of changes taking place in a business environment. भाई बिजनेस एनवायरनमेंट में काफ़ी सारे चेंजेस आते रहते हैं। आपने, आपके पास एक मशीन थी मानो, जिसमें से क्या होता था, एवरी डे 500 यूनिट प्रोड्यूस हो रहे थे। बिजनेस एनवायरनमेंट पूरा चेंज हो गया है, नई टेक्नोलॉजी आ गई है, नई मशीन्स ऐसी बनाई गई है कि भाई अभी दिन के हज़ार यूनिट प्रोड्यूस होते हैं। मुझे मेरा स्टैंडर्ड चेंज करते रहना पड़ेगा ना, मैं 500 ही मानूंगी तो कैसे चलेगा, I have to change my standard. Okay, so ये कौन किससे हो पाएगा, ये हो पाएगा हमारा Controlling की वजह से, इसलिए Controlling बहुत ज़रूरी है। ठीक है, making efficient use of resources, resources बराबर से यूज हो रहे हैं या नहीं, Controlling में पता चलता है कि भाई कोई वेस्टेज तो नहीं हो रही है, कुछ हमारे पास जो रिसोर्सेज है ऐसे ही वेस्ट तो नहीं जा रहे, ये कब पता चलेगा, Controlling के टाइम पे। बाद में क्या कह रहे हैं, improving employee motivation. Employee motivation, देखो अगर एम्प्लॉय को पता है कि स्टैंडर्ड कितना है, स्टैंडर्ड परफॉर्मेंस उनकी कितनी होनी चाहिए, 100 यूनिट, तो उन्हें भी पता चलेगा ना, हाँ ठीक है चलो 100 बोल रहे हैं तो मतलब हमें अभी उस हिसाब से काम करना है। तो एम्प्लॉय एकदम मोटिवेटेड रहते हैं, एम्प्लॉय को क्योंकि पता है कि हमें क्या करना है, हमें ये डायरेक्शन में जाना। सी, अगर आपको कभी भी पता हो आपको आगे जाके क्या करना है तो उससे क्या होता है, हमारा मोटिवेशन बना रहता है। मानो अगर आपने अपने लाइफ में डिसाइड कर लिया है what do you want to do, if you have already decided what do you want to do, तो उससे कितना ही ज़्यादा हमारे लिए अच्छा हो जाएगा ना, because हम लोग मोटिवेटेड रहेंगे, we will always be motivated कि हमें हमारे लाइफ में अभी आगे ये यहाँ पहुंचने के लिए these all steps we are suppose to take. वैसे ही एम्प्लॉय के साथ भी सेम होता है। एंश्योरिंग ऑर्डर एंड डिसिप्लिन, भाई Controlling की वजह से ऑर्डर रहेगा और डिसिप्लिन रहेगा, सब लोग डिसिप्लिन में काम करेंगे, सबको पता है हमें इतना इतना करना ही है, नहीं तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी। सो, हमेशा Controlling की वजह से ऑर्डर और डिसिप्लिन मेंटेन रहता है। नेक्स्ट क्या है? फैसिलिटेटिंग कोऑर्डिनेशन इन एक्शन। अरे भाई कोऑर्डिनेशन होगा ना सबका, क्योंकि स्टैंडर्ड हमें पता है, यस और नो, स्टैंडर्ड तो हम लोगों को इसका पता है। यहाँ देखो क्या कह रहे हैं, सॉरी, uh, हाँ, controlling provides direction to all activities. भाई हर एक एक्टिविटी को डायरेक्शन दे रहे हैं, तो Controlling की वजह से क्या होगा कि हर एक जो एक्शन है उसमें कोऑर्डिनेशन बना रहेगा। ठीक है, इतना समझ में आ गया। ये देखिए मैंने आपके लिए यहाँ पर ये एक पार्ट है, I just go aside a little, ये एक पार्ट है और उसके बाद हमारा ये दूसरा है। बरा देखिए अपने से नोट्स हम लोगों को बना लेने हैं, पॉज कर दीजिए वीडियो, अपनी बुक और पेन तो प्लीज लेके बैठिए and please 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 start making notes. भाई लिखना शुरू करो, नो स्क्रीनशॉट, ठीक है, डोंट टेक स्क्रीनशॉट्स। इंपॉर्टेंस हो गया, अब आ जाते हैं हम लोग प्रोसेस। लास्ट चीज है, खत्म। कहा था ना छोटा चैप्टर है, सच में छोटा चैप्टर है, बस इतना ही हमें आ रहा है इस बार। आ जाते हैं हम लोग इसके प्रोसेस के ऊपर। सबसे पहले हमें क्या करना है, सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड। भाई पहले परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड तो डिसाइड करो, आप ये तो डिसाइड करो कि आपका स्टैंडर्ड कितना है, आपको कितना चाहिए, बराबर, आपको वो पहले डिसाइड करना पड़ेगा। मैंने जैसे आपको हंड्रेड यूनिट का एग्जाम्पल दिया था मेरा स्टैंडर्ड का, वो मैंने डिसाइड किया ना, बराबर, वो आई डिसाइडेड अबाउट इट. भी कुछ मुझे देखना पड़ेगा, कुछ चीज़ें यहाँ वहाँ से सब कुछ देखकर उसके बाद मैं ये डिसाइड करूँगी, ठीक है। अपना परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड पहले डिसाइड करूँगी। परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड वापस से चलो हम वही एग्जाम्पल लेते हैं। हमारा परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड था hundred units. Measurement of actual performance, अब एक्चुअल परफॉर्मेंस तो देखना पड़ेगा, ये तो देख लिया मैंने, मैंने डिसाइड कर लिया था मुझे सौ यूनिट्स तो दिन के चाहिए ही चाहिए, ठीक है। I am keeping the same example so that easy पड़ेगा। तो मैंने ये तो डिसाइड कर लिया था दिन के सौ तो मुझे चाहिए चाहिए। फिर मैंने सोचा भाई मुझे तो चाहिए, पर एक्चुअल में तो मुझे देखने तो कितने हो रहे हैं, वर्कर्स दिन के कितने कर रहे हैं। जब मैं गई तो मैंने देखा वर्कर्स तो दिन के सिर्फ नाइन्टी यूनिट्स ही प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये उनका एक्चुअल परफॉर्मेंस था। एक्चुअल में मैं जब गई फैक्ट्री में नब्बे ही हो रहे थे, बराबर। फिर मैंने कंपेयर किया, जब मैंने कंपेयर किया कि सौ है और यहाँ नब्बे है, तो मैंने क्या देखा, डिविएशन आ रहा है, कितना, हंड्रेड यूनिट्स कम है ना एवरी डे, बराबर। तो मैंने ये डिविएशन आ रहा है स-, 10 का, ये 10 का डिविएशन को मैं एनालाइज करूंगी, मैं समझूंगी भाई ये क्यों हुआ, व्हाट इज द रीजन कि यहाँ पे 100 की जगह 90 हो रहे हैं, कोई दिक्कत है क्या, मेरे एम्प्लॉयज खुश नहीं है या मशीन सही से काम नहीं कर रही है, क्या प्रॉब्लम क्या है, मैं वो प्रॉब्लम देखने की कोशिश करूंगी। ठीक है, ये डिविएशन क्यों आ रहा है, ये 10 यूनिट्स का डिफरेंस क्यों आ रहा है, I try to understand that. वो एक बार मैंने समझ गई तो मैं उसके लिए करेक्टिव एक्शन तो लूंगी ना। अगर चलो मानो कि ये रीज़न था कि वो यहाँ पे है ना मशीन बराबर से चल नहीं रही थी, मशीन में बार-बार दिक्कत आ रही थी, तो मैं क्या करूँगी, करेक्टिव एक्शन क्या लूँगी, मश-, मशीन को ठीक करवाऊंगी या रिपेयर करवाऊंगी। या तो ऐसा हुआ वर्कर्स खुश नहीं है, उन्हें बिल्कुल भी काम करने में मज़ा नहीं आ रहा है, तो मेरा करेक्टिव एक्शन क्या होगा, I will try to motivate them. मैं मोटिवेट करने की कोशिश करूंगी, मैं उन्हें समझने की कोशिश करूंगी, भाई क्या प्रॉब्लम क्या है बताओ तो सही, बताओगे नहीं तब तक हमें भी पता नहीं चलेगा। So I try to motivate them. So corrective action किसके ऊपर डिपेंड करते हैं, हमारा डिविएशन को एनालाइज करके हम जब समझेंगे ये क्यों हो रहा है उसके ऊपर ये होते हैं। ठीक है, अभी आपके साथ अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने आपके साथ ये पूरा देखो कर दिया है। यह है हमारा सेटिंग परफॉर्मेंस स्टैंडर्ड, फिर है मेजरमेंट ऑफ एक्चुअल परफॉर्मेंस, उसके बाद कौन सा है comparison of actual performance with standard. अभी इस ये मैंने आपके साथ इसलिए यहाँ पर आई हूँ क्योंकि इसमें हमारे पास हमें दो चीज़ें पर ध्यान देना है। वो दो चीज़ें यहाँ पर अगर आप देखेंगे, जब हम डिविएशन को एनालाइज कर रहे हैं तो उसमें दो चीज़ें होती है। एक होता है क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल, दूसरा है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। ठीक है, मैनेजर ये दोनों चीज़ें यूज करता है डिविएशन जब वो एनालाइज कर रहा है तब। ये दोनों है क्या? Critical point control and management by exception. Critical point control में हम लोग के आर एस की बात करते हैं, की रिजल्ट एरियाज। उसका मतलब क्या है कि हमारे ऑर्गेनाइजेशन में कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर ये इंपॉर्टेंट चीज़ में थोड़ा सा भी इधर हो गया ना, थोड़ा सा भी यहाँ चला गया, ऑर्गेनाइजेशन को बहुत नुकसान हो जाएगा। तो ये होते हैं हमारे की रिजल्ट एरियाज। ठीक है, मानो एक एग्जाम्पल लेती हूँ, हमारा अगर जो लेबर कॉस्ट है, ठीक है, अगर हमारा जो लेबर कॉस्ट है वो 5% से बढ़ा और हमारा जो पोस्टेज, पोस्टेज कॉस्ट है वो तो 15% से बढ़ा, फिर भी हम किस पे ज़्यादा ध्यान देंगे भाई? लेबर कॉस्ट पे। 5% बढ़ना भी बहुत ज़्यादा बड़ी बात है भाई। पोस्टेज के 15% बढ़ने में भी क्या ही होगा, पोस्टेज के इतने खर्चे नहीं होते। मानो 1000 रुपये है, 1000 का 15% कितना हो गया? 150 रुपये, बराबर। बट लेबर कॉस्ट, हम लेबर को तो बहुत ज़्यादा पैसे देते हैं। मानो 5 लाख रुपए है, 5 लाख का 5% बढ़ना is a very big thing, ठीक है। सो इसमें क्या होता है, इसमें क्या कह रहे हैं वो लोग, मैनेजमेंट फोकसेस ऑन के आर एज जो क्रिटिकल है हमारे ऑर्गेनाइजेशन के ओवरऑल परफॉर्मेंस में। अगर ये के आर एज में कुछ भी गड़बड़ हो गई, ऑर्गेनाइजेशन को क्या होगा, बहुत ज़्यादा नुकसान, बहुत ज़्यादा वो लोग सफ़र करेंगे। फिर आता है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। <clears throat> इसमें क्या कहते हैं मैनेजर्स, कहते हैं देखो भाई हमारे पास इतना टाइम नहीं है, हम लोग अगर सब कुछ संभालने जाएंगे ना हम कुछ भी नहीं संभाल पाएंगे। मैनेजर्स ने पहले ही बता दिया कि देखो हर एक चीज़ में आप हमें बताने की बात लिए मत आइए कि अरे इतना सा हो गया, अरे 100 यूनिट्स थे, हमने आज सिर्फ 99 यूनिट्स प्रोड्यूस किए। तो मैनेजर के पास गए, अरे manager I am so sorry, हमने एक यूनिट कम प्रोड्यूस किया। वो बोले ये पागल हो क्या, तुम इतनी सी बात के लिए मेरे पास आ रहे हो, कोई ज़रूरत थी? नहीं थी। मैनेजर बोलेंगे देखिए अप टू सर्टेन लिमिट है ना, अगर थोड़ा सा यहाँ जा रहा है, देखो मुझे जाना है यहाँ, सर्टेन लिमिट तक यहाँ जा रहा है, इट्स ओके, डोंट वरी। वो बोल रहे हैं उसके बियॉन्ड जा रहा है ना तो मेरे को तुरंत ही बता दो। तो इसमें वो क्या बोल रहे हैं, चलो मानो ऐसा है, उन्होंने कहा ये जो लेबर कॉस्ट, वही एग्जाम्पल लेती हूँ, उन्होंने कहा लेबर कॉस्ट है ना अगर 4% तक बढ़ रही है, वो बोले इट्स ओके, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, वो बोले इट्स ओके नो प्रॉब्लम। उन्होंने कहा ये 4% से अगर थोड़ी भी ऊपर आ जाए, 4.1 भी हो जाए, you will let us know about this immediately, ठीक है, इमीडिएटली आप हमें बताओगे। मतलब ये management, uh, by exception is nothing but एक क्या है, लक्ष्मण रेखा। वो कहते हैं ये लक्ष्मण रेखा तक आपका अगर कोई भी चीज़ हो रहा है इट्स ओके, बट ये लक्ष्मण रेखा के ऊपर जब वो चीज़ जाए तो आप हमें तुरंत ही बताइए, तो हम लोग कुछ मेजर जल्दी से ले लेंगे, बराबर। इजी था। कौन सा है, एक है हमारा क्रिटिकल पॉइंट कंट्रोल और दूसरा है मैनेजमेंट बाय एक्सेप्शन। चलो आगे आते हैं। अभी टेकिंग करेक्टिव एक्शन, जैसे मैंने आपको कहा कि भाई अगर कुछ भी दिक्कत है तो हम लोग उसके लिए कुछ तो हल निकालना पड़ेगा ना, we have to think of something, yes और नो। तो इसमें क्या कह रहे हैं, देखिए कॉज अगर कुछ हो, मैंने यहाँ पे आपके लिए कुछ एग्जाम्पल्स दिए हैं, these are certain examples that I have given कि अगर ये हो तो हम क्या कर सकते हैं। अगर मटेरियल डिफेक्टिव है, तो क्वालिटी चेंज कर दो, बराबर है ना। अगर मशीन डिफेक्टिव है तो या तो उसे रिपेयर करो, I just change the colour, I am so sorry, या तो उसे रिपेयर करो या तो उसे रिप्लेस ही कर दो, डिपेंड करता है ना। अगर रिपेयर हो सकती तो रिपेयर कर दो, बट रिपेयर करने का अगर चांस ही नहीं है तो रिप्लेस कर दो, छोड़ दो। अगर ऑब्सोलीट हो चुकी है मशीनरी हमारी तो हमें क्या करना पड़ेगा, मतलब एकदम पुरानी टेक्नोलॉजी और वो सब है तो नई अपग्रेडेड टेक्नोलॉजी वाली लेकर आओ यार। सी ये तो वही बात हो गई ना, घर पे अगर राशन नहीं है तो वो फाइल से कि भाई क्या करेक्टिव मेजर लूँ मैं, राशन नहीं है घर पे, अरे तो लेकर आओ, और क्या कर सकते हैं हम। मेरे पास पेन नहीं है तो क्या करोगे, पेन लेकर आओगे, बराबर है ना। अगर हमारा प्रोसेस ही डिफेक्टिव है, जो हमारी प्रोसेस थी वो कुछ चीज़ प्रोड्यूस करने की, वो प्रोसेस ही अगर सही नहीं है तो हमें प्रोसेस में कुछ मॉडिफिकेशन, कुछ चेंजेस लेकर आने पड़ेंगे। अगर पुअर वर्किंग कंडीशन है, भाई उनके वहाँ पे वेंटिलेशन नहीं ढंग का, उनके पास ब्रेक नहीं मिल रहा है, कुछ नहीं है, एकदम गर्मी में काम कर रहे हैं तो कैसे चलेगा। पुअर वर्किंग कंडीशन अगर हो तो भाई फिजिकल कंडीशन को इम्प्रूव कर दो, वहाँ पे पंखे लगाओ, उनको ब्रेक दो, सब करो। फिर अगर मोटिवेशन नहीं है तो क्या करेंगे, उन्हें मोटिवेट करो, और नहीं तो क्या और क्या ही करेंगे। अगर मोटिवेटेड नहीं है, काम करने की इच्छा नहीं है तो उन्हें मोटिवेट करो, बराबर हो गया ये चैप्टर खत्म आपका, बस यही था, ठीक है। Controlling is done. Next class we are going to do the next chapter of part B now. Part A तो हमने खत्म भी कर लिया, कहा था ना बहुत जल्दी जल्दी हो जाएंगे, और ये चैप्टर तो था भी इतना ही छोटा, ठीक है। I'll see you all for the next class. Thank you so much everyone. If you all have any doubt, please write it in the comment section so that if uh, I can see your doubts and I can uh, I will surely reply to you all. If you are new to this channel, please subscribe करो, comment करो और लोगों के साथ share करो। भाई सबके साथ बताओ यार कि एक नया चैनल आ चुका है, आपके सारा क्रैश कोर्स करवा रहे हैं एक महीने के अंदर, आपके फ्रेंड्स भी एकदम खुश हो जाएंगे, उनका पूरा हो जाएगा यार। Sharing is caring, we all know that, right? So please share this channel with everyone. Thank you so much everyone. I'll see you all for the next class.